नमस्कार साथियों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube platform UP Sangam by MD classes पर। बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। तो कुल मिलाकर जिस घड़ी का आपको इंतजार था, जिन चीजों में आपको क्लैरिफिकेशन का इंतजार था उत्तर प्रदेश पुलिस को लेकर, वो घड़ी अब आ चुकी है और लगातार जो लंबे समय से आपका इंतजार चल रहा है, अब वो इंतजार खत्म होने को है और बहुत जल्द इसका नोटिफिकेशन दोस्तों आपके सामने आने को है और आपके सपने पूरे होने को हैं। जी हां, हम बात कर रहे हैं दोस्तों उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती 2023 की, और जो लगातार इंतजार किया जा रहा था, लंबे समय से बात चल रही थी कि सैंतीस हजार पदों पर भर्ती आनी है, आजकल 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 इस महीने उस महीने हो रहा था। इसमें अब जो है पदों की संख्या भी बढ़ती नजर आ रही है। सीधे सीधे बावन हजार से ज्यादा पदों पर अब यह भर्ती आनी है और बिल्कुल अब तक की ये उत्तर प्रदेश पुलिस की सबसे बड़ी भर्ती होने जा रही है। और हम ये भी बात करेंगे कि आखिर नोटिफिकेशन आपको कब तक इसका देखने को मिल सकता है। तो सबसे पहले हम आपको कुछ सबूत दिखाते हैं जिसके माध्यम से आप ये समझ पाएंगे कि ये केवल ऐसी ही कही गई बात नहीं है, कोई वायरल खबर नहीं है, बल्कि ये सच्चाई है। क्योंकि आप यहां पर देख सकते हैं कि गवर्नमेंट उत्तर प्रदेश के, गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश के ट्विटर हैंडल से बाकायदा इसको ट्वीट किया गया है और साथ में आप देखेंगे कि इस न्यूज़पेपर की कटिंग भी लगाई गई है और साथ में ये न्यूज़पेपर्स की कई सारे ऐसे न्यूज़पेपर्स हैं जिनमें इस खबर को प्रमुखता से छापा भी गया है। तो सबसे पहले आप जानिए कि ये पद जो है बावन हजार छह सौ निन्यानवे है ना होने वाले हैं और बावन हजार छह सौ निन्यानवे सिपाहियों की होगी सीधी भर्ती। यूपी पुलिस के इतिहास के सबसे बड़ी भर्ती है और ये ट्विटर हैंडल से सीधे सीधे आप देख सकते हैं कि इसको ट्वीट किया गया है। दोस्तों अगर आप देखेंगे तो बकायदा ये चीजें हैं और इसको अगर हम थोड़ा विस्तार पूर्वक आपको बताएं तो आप देख पाएंगे कि इसमें जो पद हैं ये इकतालीस हजार आठ सौ ग्यारह पद सिपाही नागरिक पुलिस के हैं। जी हां दोस्तों, इकतालीस हजार आठ सौ ग्यारह पद सिपाही नागरिक पुलिस के हैं, जिन्हें हम सामान्यतः थानों वगैरह में देखते हैं दोस्तों। और इसके बाद अगर आप देखेंगे तो आठ हजार पांच सौ चालीस पद कौन से हैं, सिपाही पीएसी के हैं। तो ऐसा होता था सामान्यतः, सामान्यतः देखा जाता था कि पीएसी के कुछ, इसके पहले जो कुछ भर्तियां हुई हैं उसमें पीएसी के पद थोड़े ज्यादा रहे हैं, लेकिन इस बार पीएसी के पद साढ़े आठ हजार के करीब दिखाए जा रहे हैं और लगभग बयालीस हजार के आसपास का ये जो पद है सिपाही नागरिक पुलिस का है। इसके अलावा एक हजार सात पद फायरमैन के हैं और एक हजार तीन सौ इकतालीस पद सिपाही उत्तर प्रदेश विशेष सुरक्षा बल के भी हैं। ठीक है, तो कुल मिलाकर आपका ये पद हो जाता है तिरपन हजार के आसपास का, बावन हजार प्लस समझिए। एग्जैक्टली अगर आप देखेंगे तो एग्जैक्टली हम कह सकते हैं कि बावन हजार छह सौ निन्यानवे पद। अब इसमें जो खबर में बताया गया है वो देखेंगे कि लिखा हुआ है कि उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड जो इसका पेपर है ना मतलब कराती है, बावन हजार छह सौ निन्यानवे सिपाहियों की सीधी भर्ती करने जा रहा है और उत्तर प्रदेश पुलिस के इतिहास की यह सबसे बड़ी भर्ती होगी।
उच्च पदस्थ सूत्रों के मुताबिक लिखित परीक्षा और भर्ती से संबंधित अन्य कार्यों के लिए कार्यदायी संस्था के चयन की निविदा 15 जुलाई तक प्रकाशित कर दी जाएगी। मतलब यह है कि 15 जुलाई 15 जुलाई को इसका जो टेंडर है वो निकाला जाएगा। संस्था का चयन होने के बाद इस वर्ष के अंत तक, जी हां, इस वर्ष के अंत तक, मतलब साफ तौर पर कहा जा रहा है कि इस वर्ष के अंत तक लिखित परीक्षा कराई जाएगी। और अगर इस वर्ष के अंत की बात करते हैं तो यह होता है आपका नवंबर दिसंबर। इसका मतलब यह है कि 15 जुलाई को निविदा निकाली जाएगी और दिसंबर, नवंबर दिसंबर तक पेपर होना है। तो ये मान के चलिए कि ये नोटिफिकेशन जो हमें अगस्त लास्ट तक या बहुत ज्यादा होगा तो सितंबर तक सामने देखने को मिल सकता है। और हम सभी जानते हैं कि एग्जाम की तैयारी के लिए, किसी भी एग्जाम की तैयारी के लिए कम से कम छह महीने प्रॉपर लगना जरूरी है, जिस हिसाब से आज के दौर में कंपटीशन बढ़ा है दोस्तों। अब आप देखेंगे आगे लिखा हुआ है कि लेकिन कार्यदायी संस्था का चयन, भाई लिखा हुआ है यहां पर कि भाई संस्था का चयन होने के बाद ही ये सब होगा, परीक्षा कराई जाएगी। पहले पहले क्या हुआ था कि पहले पैंतीस हजार सात सौ सत्तावन पदों पर भर्ती होनी थी, लेकिन कार्यदायी संस्था का चयन न होने की वजह से पिछले 10 महीने से इस संबंध में कार्रवाई शुरू नहीं हो सकी थी। दो कंपनियों की भर्ती परीक्षा में रुचि दिखाने के बाद अब ये जो बावन हजार छह सौ निन्यानवे सिपाहियों की सीधी भर्ती के संबंध में कार्रवाई आगे बढ़ाने की कवायद शुरू हुई है। बीते नवंबर में, है ना, बीते नवंबर में सिपाही के पैंतीस हजार सात सौ बावन पदों के लिए सीधी भर्ती के लिए कार्यदायी संस्था का चयन करने की निविदा जारी हुई थी, जिसमें केवल एक कंसल्टेंसी, केवल एक टीसीएस ने क्या दिया था, हिस्सा लिया था। मतलब इसमें कहा जा रहा है कि हमने क्या किया था भैया, क्या किया गया था नवंबर महीने में, पिछले साल के नवंबर महीने में जब निविदा निकाली गई थी तो केवल एक कंपनी ने इसमें रुचि दिखाई थी कि हाँ भाई हम पेपर कराएंगे। क्यों? धांधली के चलते कई सारी कंपनियां इसमें हाथ आगे नहीं बढ़ाने चाह रही थी कि कौन जाए, उसमें धांधली हो जाएगी तो बड़ी दिक्कत होगी, बदनामी होगी। लेकिन अब जो है दो कंपनियों ने इसके लिए जो है, है ना, मतलब इंटरेस्ट दिखाया है। तो अब यह प्रक्रिया आगे बढ़नी है दोस्तों। 15 जुलाई को निविदा आनी है और इस साल के नवंबर दिसंबर में आपको इसका एग्जाम देखने को मिलने वाला है, ठीक है ना। तो पूरी तरह से तैयार हो जाइए। यहां पर आप देखेंगे कि इसका एग्जाम एकदम सिंपल सा है कि 150 टोटल कितने क्वेश्चन आने हैं, 150 क्वेश्चन का दोस्तों पेपर होना है, दो घंटे का समय आपको मिलता है। 150 क्वेश्चन दो घंटे, मतलब टाइम मैनेजमेंट बहुत अच्छा होना चाहिए। और टाइम मैनेजमेंट आप तभी अच्छा कर पाएंगे जब आपका ज्ञान अच्छा हो, तो ही आप स्पीड से क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे। प्रत्येक प्रश्न के लिए दो अंक मिलते हैं, मतलब 150 प्रश्न है तो दो अंक अगर प्रत्येक प्रश्न के लिए मिलते हैं तो यह हो जाएगा आपका 300 नंबर का पेपर होता है। कितना भैया? 300 नंबर का पेपर होता है। नेगेटिव मार्किंग 0.5 मतलब वन फोर्थ है, ठीक है ना, वन फोर्थ, ठीक है ना। तो वन फोर्थ क्यों कह रहे हैं? क्योंकि दो अंक मिलते हैं ना, तो दो अंक का वन फोर्थ करेंगे तो 0.5 आएगा, ठीक है।
अब आप देखेंगे कि जीएस के 38 क्वेश्चन, मैथ्स के 38 क्वेश्चन, हिंदी के 37 और रीजनिंग के 37 क्वेश्चन और कुल मिलाकर इस तरह से 150 क्वेश्चन आने हैं। ध्यान दीजिएगा कि एज जो है वो सामान्य वर्ग के लिए 18 से 22 साल ली जाती है, न्यूनतम 18 साल और अधिकतम 22 साल, ये जनरल के लिए है। बाकी अन्य वर्गों के लिए जो एज में छूट मिलती है वो मिलती है। लेकिन चूंकि कोरोना की वजह से और भी अन्य कई कारणों से लंबे समय से भर्ती नहीं आई है, ऐसे में जैसा कि अन्य केंद्रीय भर्तियों में हुआ है, जैसे एसएससी जीडी रहा है, सीआरपीएफ रहा है, तो जैसे उन भर्तियों में छूट मिली है उसी प्रकार से इस भर्ती में भी एज में रिलैक्सेशन मिलना चाहिए। और एज रिलैक्सेशन के लिए बिल्कुल आप सभी को आवाज उठानी चाहिए और बिल्कुल हम भी आवाज उठाएंगे। और इस संदर्भ में हम भी देख रहे हैं कि अगर कोई ट्विटर कैंपेनिंग जैसा माहौल कुछ बनता है तो पूरी तरह से हम आपके साथ रहेंगे और हम खुद जो है सभी का हौसला बढ़ाएंगे और खुद भी इसमें पार्टिसिपेट करेंगे और आपके हक के लिए आगे जरूर आएंगे। तो जी हां दोस्तों, और क्लासेस अगर आप देखेंगे तो क्लासेस अभी हम है ना बहुत जल्द इसका पूरा टाइम टेबल लेकर आ रहे होंगे कि किस दिन से कौन-कौन से सब्जेक्ट की क्लासेस आ रही हैं। बाकी आप जानते हैं कि हम लगातार जैसे लेखपाल रहा हो या यूपी ट्रिपल एस सी का पेट रहा हो, वंदरोगा रहा हो, अभी वीडियो एग्जाम चल रहा है और लगातार इन सभी एग्जाम्स के लिए हम अच्छा कर रहे हैं। और एसएससी जीडी और सीआरपीएफ के लिए भी हमारे मेन चैनल एमडी क्लासेस पर बहुत शानदार तरीके से क्लासेस रही हैं, हजारों सिलेक्शन भी हमने दिए हैं और यूपीपी में भी इस बार झंडा गाड़ेंगे, यह हमारा वादा रहा और आपकी सफलता बिल्कुल करेंगे सुनिश्चित। तो मिलते हैं अगले सेशन में एक जबरदस्त टाइम टेबल के साथ। बहुत बहुत शुक्रिया, लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों के बीच शेयर भी करिएगा इस जानकारी को, और हां तैयारी अपनी शुरू कर दीजिए। धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच।